हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी। वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी फेल छात्र हैं सप्लीमेंट्री वाले ITI के, चाहे आप 2018 के छात्र हो, चाहे सेशन 2019 के हों या फिर सेशन 2020 के हों या फिर 2014, 15, 16, 17 वाले छात्र हों, सभी के लिए जो है मीटिंग्स रखी गई थी फेल छात्रों के लिए। और फाइनली जो है मीटिंग्स में डिसाइड कर लिया गया है आप लोगों के लिए कि फेल छात्रों का क्या करना है। तो मीटिंग्स में क्या-क्या बातें तय की गई है, फाइनली आप लोगों ने थंबनेल देखा ही होगा, उसके बारे में पूरी डिटेल में मैं आप लोग को बताने वाली हूँ कि क्या-क्या जो है फिक्स किया गया है आप लोगों के लिए। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा सभी छात्र। और कुछ अच्छा डिसीजन नहीं लिया गया है, फेल छात्रों के साथ काफ़ी नाइंसाफ़ी हो रही है, आप लोगों को भी अच्छी तरीके से पता होगा। लेकिन अब आप लोग क्या कर सकते हैं, जो डीजीटी का जो है डिसीज़न होता है उसी को मानना पड़ता है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि फाइनल डिसीज़न क्या आया है आप लोगों के लिए। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मिलती रहेंगी मेरे चैनल के माध्यम से। और आप लोग कौन से सेशन के छात्र हैं नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं इसलिए बोलती हूँ ताकि इसे बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। आप लोग के सेशन वाइज मैं अपडेट शेयर करूँगी। ऐसे आप लोग के सभी सेशन के वीडियोज़ को सुनना पड़ता है, उससे आपको प्रॉब्लम होती है। ऐसे सेशन मुझे पता चलेगा कि ज़्यादा स्टूडेंट किस सेशन के हैं तो सेशन वाइज मैं वीडियो अपलोड कर दूँगी तो आपको हेल्प मिलेगी। उसके साथ आप स्टेट भी बता दीजिएगा ताकि आपके स्टेट का कोई स्पेशल अपडेट आएगा तो वो भी मैं आप लोग को बताऊँगी। और आप लोग क्या चाहते हैं, फेल छात्र हैं तो आप लोग की क्या मांग है गवर्नमेंट से या फिर डिस्ट्रिक्ट से, वो भी आप लोग नीचे कमेंट में बता दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोग को बता दें कि जितने भी छात्र हैं फेल वाले, मैंने सेशन आप लोग को बता दिया है कि सभी छात्रों के लिए है, चाहे आप बैक पेपर वाले हों, सेमेस्टर बैक के हों या फिर एनुअल बैक के हों, फाइनल ईयर के हों या फर्स्ट ईयर के हों, सभी के लिए जो है जितने भी फेल छात्र हैं सभी के लिए एक मीटिंग्स रखी गई थी। ठीक है, मीटिंग्स तो लगातार ही चल रही हैं, खास करके आप लोगों के लिए ही, क्योंकि ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो फेल वाले छात्र ही फेस कर रहे हैं। ठीक है, कोरोना से लेकर के जितनी भी परेशानियाँ आई हैं वो इन्हीं सभी छात्रों के ऊपर आई हैं। तो अब जो है आप लोग के एग्ज़ाम का टाइम भी आ चुका है, आप लोग को पता है इतने दिनों से डीजीटी कोई भी एक्शन नहीं ले रही थी फेल छात्रों के लिए, लेकिन अब मीटिंग्स चल रही है, क्या डिसीजन लिया गया है। देखिए आप लोग जितने भी फेल छात्र थे आप लोग को पास करने की बातें रखी गई थी डीजीटी की तरफ से कि सभी छात्रों को हम पास कर देंगे, जिनको ग्रेस मार्क्स दे करके पास करना होगा उनको ग्रेस मार्क्स दे करके पास करेंगे, जिनका माइनस वन और जीरो वाले होंगे उनको इनका जो रिजल्ट है इसी में सुधार करेंगे और इनको नंबर दे करके पास कर देंगे, माइनस वन और जीरो को सुधार करके, टेक्निकल इशू के कारण होता है।
लेकिन आप लोग को बता दें कि अब फाइनली Meeting रखी गई थी, इसमें काफ़ी स्टूडेंट का कुछ सुधरा ही नहीं है। मतलब जो डीएसटी ने बोला था कि हम सभी का सुधार देंगे और सबको पास कर देंगे, ये हुआ ही नहीं है। कुछ परसेंट स्टूडेंट का ही हुआ है, अधिकतर छात्रों का नहीं हुआ है। अभी भी परेशान है छात्र कि अभी भी नहीं आया है। कुछ छात्र तो ऐसे भी हैं जिनका रिजल्ट सुधार आ गया था उनके रिजल्ट में, लेकिन जब वो एक बार देखे तो उनका रिजल्ट फाइनली वो पास कर गए थे, लेकिन फिर से जब चेक करते दो तीन दिन बाद तो फिर से उनको Fail कर दिया गया। तो ऐसी ऐसी समस्याएं आ रही हैं। तो अब जो है फाइनली आपको बता दें कि जो जितने भी छात्र Fail थे, ठीक है, उनको अब Fail ही घोषित कर दिया गया है। यानी कि मीटिंग्स में फाइनली तय कर दिया गया है कि अब जितने भी छात्र Fail हैं, चाहे आप माइनस वन की समस्या से जूझ रहे हों या फिर जीरो वाले छात्र हों या आपका ग्रेस मार्क्स मिलने वाला था, अब किसी के रिजल्ट को सुधारा नहीं जाएगा, आपको फाइनली Fail घोषित कर दिया जाएगा। और Fail घोषित करने का मतलब आप लोग को अच्छे तरीके से पता है कि आप लोग को सप्लीमेंट्री में जो है वो एडमिट कर दिया जाएगा, सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम में आपको जो है डाल दिया जाएगा, ठीक है। सप्लीमेंट्री की जब एग्ज़ाम होगी उसमें आपको जाना ही पड़ेगा। अब टाइम नहीं है कि आप लोग के रिजल्ट को सुधारा जाए। मीटिंग्स में ये तय तय की गई कि अब जितने छात्र बच गए हैं जिनका कुछ नहीं हो सकता, उनके लिए अब फ़िलहाल में रिज़ल्ट अपडेट करना या उनका डाटा जो है सुधारना, वो उसके लिए अब टाइम नहीं है। अब टाइम आ गया है परीक्षा का। अब रिज़ल्ट को सुधारने का टाइम काफ़ी बीत चुका है। दो तीन महीने का टाइम काफ़ी लंबा टाइम टाइम होता है। दो तीन महीने टाइम डिस्टी ने लिया था, फिर भी वो हंड्रेड परसेंट छात्रों का नहीं सुधार पाए। क्यों नहीं सुधार पाए ये तो पता नहीं, क्या इतना ज़्यादा स्लो वो लोग वर्क करते हैं कि हम लोग समझ नहीं। अब डिस्टी ने सीधा जो है अपने हाथ खड़े कर लिए हैं और उन्होंने साफ साफ बोल दिया है कि अब हम लोग से कुछ नहीं होगा, जो छात्र Fail हैं वो Fail ही रहेंगे, उनकी एग्ज़ाम्स ली जाएंगी। अब उसमें वो अगर पास होते हैं तो वो पास घोषित कर दिए जाएंगे। मान लीजिए आपका फिर से आप एग्ज़ाम दें, फिर से टेक्निकल इशू, कौन ऐसा डिस्ट्रिक्ट ने ये गारंटी तो नहीं लिया है ना कि इस बार एग्ज़ाम लेंगे छात्रों का तो माइनस वन की समस्या नहीं आएगी, जीरो की समस्या नहीं आएगी। मान लीजिए वही सेम स्टूडेंट इस बार माइनस वन और जीरो वाली समस्या से जो जूझ रहे हैं, अगली बार वो परीक्षा दे, फिर से उनका अगर यही प्रॉब्लम आ जाए माइनस वन जीरो वाले, तो उनका तो लास्ट चांस भी गया ना। अब तो आपके पास चांस है नहीं, इस बार आप एग्ज़ाम दीजिएगा, इसके बाद आपके पास सिर्फ एक ही चांस रहेगा, उसके बाद आपके एडमिशन ही नहीं रहेंगे, आपके नाम कट जाएंगे, फिर आपका एग्ज़ाम नहीं होगा। फोर टाइम ही आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, ये मैंने पिछले वीडियो में आप लोग को बता दिया है डिटेल में, ठीक है। इससे ज़्यादा आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते, ये थर्ड टाइम आपका चल रहा है।
इसके बाद बस लास्ट चांस आपके पास बचेगा। तो कौन गारंटी तो डीजीटी नहीं ले रही है। अगर डीजीटी इस चीज़ की गारंटी लेती, इस बार जितने छात्र परीक्षा देंगे उनका, चलो Fail की बात अलग है, कम नंबर आया, अगर कोई स्टूडेंट कम क्वेश्चन सॉल्व किया तो उसका कम नंबर आया, इसमें डीजीटी कुछ नहीं कर सकती है। लेकिन माइनस वन और जीरो के लिए कम से कम डीजीटी को गारंटी लेना चाहिए था कि इस बार ऐसी समस्याएँ नहीं आएगी, ठीक है। तब छात्र जो है उत्साहित के साथ एग्ज़ाम देते कि चलो इस बार तो कम से कम माइनस वन जीरो की समस्या देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन डीजीटी ने सीधा हाथ खड़ा कर दिया है, Meeting में सीधा फाइनल डिसीजन ले लिया गया है कि जो छात्र Fail है वो Fail ही रहेंगे, उनका कुछ नहीं होगा, वो सीधा सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम देंगे। अब उनका अगर उस परीक्षा में वो पास होते हैं तो ही वो पास होंगे, बाकी उनका अब कुछ भी नहीं हो सकता। ये बिल्कुल गलत डिसीज़न है। आप लोग का इस पर क्या कहना है आप लोग नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक बार और एक टाइम और जो है छात्रों के लिए सोचना चाहिए चाहिए था डीजीटी का। दो तीन महीने का टाइम उन्होंने लिया, फिर भी क्यों नहीं हुआ। देखिए कुछ गलतियाँ आपके ITI का भी है, इसमें ये भी कह सकते हैं कि आपके ITI में जो आपके प्रिंसिपल हैं या टीचर जो भी हैं, जो सारे वर्क को संभालते हैं, उन्होंने आपका डेटा जो है वो डीजीटी के पास भेजा ही नहीं था कि कौन कौन से छात्र Fail हैं, किनका क्या नंबर है। जैसे आप लोग प्रैक्टिकल के छात्र हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम दिए, प्रैक्टिकल का कितना आपका नंबर आया है वो उन्होंने डीजीटी के पास भेजा ही नहीं है, जिसके कारण ये माइनस वन और जीरो वाला समस्या आ गया है। माइनस जीरो और जीरो का मतलब, माइनस वन और जीरो का मतलब ये है कि स्टूडेंट अबसेंट थे परीक्षा में, मतलब ये इन्होंने परीक्षा ही नहीं दिया है, ठीक है, यही होता है। तो मतलब आपके प्रिंसिपल या टीचर जो हैं, जो आपके नंबर को अपलोड करते हैं डीजीटी के पास, उन्होंने किया ही नहीं आपका नंबर अपलोड, डेटा वो उन्होंने भेजा ही नहीं, जिसके कारण ये समस्या आई हैं। और अभी फिर एक चांस दिए थे डीजीटी ने कि जितने भी IT centre है सभी को लेटर लिखा गया था कि आप लोग अपने अपने छात्रों का डेटा भेजिए तो हम उसको सुधार कर, कर देंगे, लेकिन फिर भी आपके जो ITI वाले हैं उन्होंने ध्यान नहीं दिया और उन्होंने नहीं भेजा। तो कुछ ऐसी भी समस्या है कि कुछ आपके ITI का भी प्रॉब्लम है, लेकिन ज़्यादातर डीजीटी के तरफ से भी गलतियाँ हुई हैं और ये टेक्निकल इश्यूज़ भी हैं, ठीक है। तो अब देखिए क्या होता है। अब तो फाइनली ये डिसीजन ले लिया गया है मीटिंग्स में कि आप लोग को तो परीक्षा देना ही पड़ेगा। तो अच्छी बात है, परीक्षा आप लोग दे दीजिएगा, लेकिन डीजीटी को ये कंफर्म कर देना चाहिए कि अब ऐसी गलती नहीं होगी, माइनस वन जीरो वाली प्रॉब्लम नहीं आ सकती है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, thank you.